Hello एवरीवन, आज हम लोग मॉड्यूल वन का लेक्चर नंबर इलेवन, जो आज का लास्ट टॉपिक है, मतलब मॉड्यूल वन का लास्ट टॉपिक है, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे आपका सिलेबस में लिखा हुआ था कि थोड़ा सा इसका न्यूमेरिकल बताने के लिए, ठीक है, फ्रिक्शन फोर्स का और कॉन्टैक्ट फोर्स का। तो ही न्यूमेरिकल बना के आज इसको सेवा समाप्त करेंगे इसका, यानी मॉड्यूल नंबर वन आपका कंप्लीटली पूरे कवर हो, सिलेबस कवर हो गया, ठीक है, मॉड्यूल वन का। आपसे वहाँ से एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा अगर आए तो, ठीक है। उसी तरह से हम लोग मॉड्यूल टू चलेंगे, ठीक है। आपको अच्छे से सारे सिलेबस कवर करेंगे, आप टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, बिल्कुल नहीं, ठीक है। बस आपको पढ़ना और शेयर करना है, ठीक है, साथ में लाइक भी करना है। तो चलिए numerical on force between blocks. तो यहाँ पे एक सिंपल सिंपल सा न्यूमेरिकल है, ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं है। इंडिविजुअल फोर्स निकालना है, कॉमन इंटरफेस का फोर्स निकालना है, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं उसी सिलसिले में हम लोग आगे की ओर रवाना होते हैं। तो यहाँ पे करना क्या होता है कि ये जो ब्लॉक दिख रहा है ना, ऐसे तो इसका अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं जाकर थर्ड, थर्ड सेमेस्टर के मैकेनिक्स में लेक्चर नंबर टू, थर्ड सेमेस्टर के इंजीनियरिंग मैकेनिक्स होगा, ठीक है, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स लिखा होगा और उसमें लेक्चर नंबर टू फ्रिक्शन में जाकर आप इसका डिटेल पढ़ सकते हैं अगर आपको डिटेल पढ़ना है तो। मतलब यहाँ ज़रूरत का, ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पे दे दिए, और आपको अधिक जानकारी लेना है तो थर्ड सेमेस्टर के इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में module number two, module number two को आप जाकर पढ़ लीजिए, वहाँ फ्रिक्शन के बारे में टोटली पढ़ाया गया है, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहाँ सेवा समाप्त करेंगे। जिनको ज़्यादा पढ़ना है, जिनको एक्स्ट्रा टॉपर बनना है, वो क्या करेंगे, आप जाकर लेक्चर नंबर टू को थर्ड सेमेस्टर इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में जाकर आप पढ़ लेंगे उसको, ठीक है। चलिए, तो इंडिविजुअल फोर्स और कॉमन फोर्स निकालना है। तो इस टाइप के प्रॉब्लम में दो जो लॉ ऑफ मोशन होता है वो फर्स्ट लॉ पे डिपेंड करता है और थर्ड लॉ पे, मतलब यहाँ पे दो लॉ लगेगा, फर्स्ट लॉ लगेगा, अच्छा यहाँ पे फर्स्ट लॉ नहीं सेकेंड लॉ कर दीजिए, सेकेंड लॉ, ठीक है, सेकेंड लॉ पे काम करेगा और थर्ड लॉ पे काम करेगा, ठीक है। क्योंकि ये ऐसा नहीं है, यहाँ फर्स्ट देखिए जब कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जाइएगा ना तो वहाँ पे जो फोर्स का ऐसे पूछता है, फोर्स का परिभाषा कहाँ से निकला है, फर्स्ट लॉ से कि सेकेंड लॉ से, तो अलग अलग आर आर बी जे ई है जो फर्स्ट लॉ को मानता है, S S C J E second law को मानता है, तो ऐसा कन्फ्यूजन की वजह से यहाँ पे लिखा, लिख दिए होंगे, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम दिए थे तो अलग अलग टाइप का क्वेश्चन पूछता है, मतलब कोई मानता है फर्स्ट लॉ से, कोई मानता है सेकेंड लॉ से, अलग अलग रीजन है। तो हम लोग सेकेंड लॉ को ही पढ़ेंगे कि फोर्स का डिफिनीशन कहाँ से आया है, न्यूटन सेकेंड लॉ से आया है, तो यहाँ पे सेकेंड कर लेंगे, ठीक है, सेकेंड लॉ से।
चलिए अभी क्वेश्चन है, क्वेश्चन को बताना है। तो ये वन के जी का ब्लॉक है, टू के जी का ब्लॉक है, थ्री के जी का ब्लॉक है। इस पे एक फोर्स लग रहा है ट्वेल्व न्यूटन का और इसका जो एक्सेलरेशन है टू मीटर पर सेकेंड है। तो फोर्स, नेट फोर्स कितना हो गया, एम ए, ठीक है। फोर्स, नेट फोर्स कितना है, बारह न्यूटन यहाँ पे दिया हुआ है, बारह न्यूटन इजकल टू, अब एम ए मास यहाँ पे कितना है, वन के जी, टू के जी, थ्री के जी, तो तीनों को ऐड किए, एक्सेलरेशन से गुना कर दीजिए, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन निकल गया टू मीटर। अच्छा एक्सेलरेशन दिया नहीं था, एक्सेलरेशन निकालना था, ठीक है, एक्सेलरेशन निकालना, निकालने के बाद लिखा हुआ है। तो एक्सेलरेशन मास दिया हुआ है, फोर्स दिया हुआ है, तो यहाँ से एक्सेलरेशन निकल जाएगा। एक्सेलरेशन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, बारह बटा तीन दो पाँच एक छः, छः यानी टू मीटर पर सेकेंड, तो एक्सेलरेशन आ गया, ठीक है। चलिए तो ये इंडिविजुअल फोर्स हो गया। अब इंडिविजुअल फोर्स निकालिए ईच ब्लॉक का, तो वन के जी के लिए निकालेंगे तो force into mass into acceleration, एक के जी इंटू टू तो कितना हो गया टू न्यूटन। उसी तरह से टू टू के जी ब्लॉक के लिए निकालेंगे तो force equal to mass into acceleration, two into two कितना हो गया फोर न्यूटन। उसी लिए थ्री वाला को निकालेंगे तो मास था थ्री और एक्सेलरेशन था टू, कितना हो गया सिक्स न्यूटन। तो इंडिविजुअल फोर्स निकाल दिए, ठीक है। अब force common, force on common interface, जो फोर्स है एक दूसरे ब्लॉक पे कितना लगा रहा है। मान लीजिए कि एक के जी वाला ब्लॉक था, ये फिर दो के जी वाला ब्लॉक, सब अटैच था, कांटेक्ट में था, तो हम दूर दूर कर दिए। देखिए थर्ड लॉ क्या कहता है कि जो ये इस पे फोर्स लगाएगा तो टू के जी वाला भी इस पे लगाएगा, और टू के जी वाला थ्री पे लगाएगा तो थ्री वाला भी टू पे लगाएगा। आप थर्ड लॉ पढ़े हैं ना, तो इसीलिए सबसे पहले ही लिख दिए थे कि यहाँ जो न्यूमेरिकल्स बनेंगे वो किस पे बनेंगे, फर्स्ट लॉ और सॉरी सेकेंड लॉ और थर्ड लॉ पे बनेंगे, ठीक है। तो सेकेंड लॉ क्या था कि mass into acceleration, force is equal to mass into acceleration. और थर्ड लॉ क्या बताता था कि जब आप हम पे फोर्स लगाएंगे तो हम भी आप पे फोर्स लगाएंगे, ठीक है। तो बेस्ड ऑन फार्मूला टू के जी और एक के जी के बीच में कितना फोर्स लग रहा है, तो ऐसे हम लोग फार्मूला बनाते हैं, total mass pushed by block one K G, जो जिसको पुश कर रहा है तो उसका बटा total mass into force applied, कितना फोर्स अप्लाइड हो रहा है। तो ये जो वन है जो किसको किसको पुश कर रहा था, एम टू और एम थ्री को। ऐसे जो ब्लॉक बना हुआ था, ये ब्लॉक बना हुआ था वन के जी, टू के जी, थ्री के जी, तो वन किसको पुश कर रहा है, टू और थ्री को, तो क्या हो जाएगा टू प्लस थ्री यानी M two plus M three, अब बटा टोटल मास, टोटल मास कितना था M one M two M three, और टोटल फोर्स कितना लग रहा था बारह न्यूटन। तो यहाँ पे मास कितना हो जाएगा बाबू टू और थ्री, तो टू प्लस थ्री बटा one plus two plus three into twelve, ठीक है। इसको डिवीजन करेंगे, निकालेंगे तो फाइव बटा सिक्स इंटू ट्वेल्व आ गया दस न्यूटन। तो जो फोर्स है two by one is ten newton, कितना फोर्स लगा रहा है टेन न्यूटन। अब थ्री और टू के बीच में निकालिए, तो थ्री और टू के, तो टू किसको सिर्फ फोर्स लगा रहा है, यहाँ पे वन है, ये वन है, ये टू है, यहाँ पे थ्री है, तो थ्री और टू की सिर्फ एक ही को ना पुश कर रहा है, टू सिर्फ किसको पुश कर रहा है, थ्री वाला ब्लॉक को, तो एम थ्री बटा M plus M plus one M one plus M two plus M three into total force. तो यहाँ पे फोर्स क्या हो जाएगा बाबू, एम थ्री का वैल्यू कितना है, थ्री बटा सिक्स इंटू ट्वेल्व, दो छक्का बारह, तीन दूना छः न्यूटन, ठीक है। तो यही आंसर, कितना सिंपल क्वेश्चन, ये फार्मूला सिर्फ याद रखिएगा, जिसको पुश करेगा उतना बटा टोटल इंटू टोटल फोर्स, ठीक है। आइए ये क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा, इसको बना के लाइएगा तो, ठीक है, इसको बना के लाइएगा। यहाँ पे आंसर भी दिया हुआ है कि आ, इसका आंसर दे दिए, आपको बना के लाना है, ठीक है। चलिए बन जाएगा ना क्वेश्चन। देखिए तो क्या करना है, जिसको निकालना है टोटल बटा एक किसको किसको करेगा, तो टू और थ्री या प्लस फोर को, तो two plus three plus four, और टोटल कितना है one plus two plus three plus four into total force. Total force कितना है तीस, तो कर देंगे कितना हो जाएगा चार तीन सात दो नौ, इतना कितना हो जाएगा दस बटा तीस, दस तिया तीस, नौ तिया सत्ताईस न्यूटन। इसी तरह से सबको निकाल के बना के लाइएगा, ठीक है। चलिए अब देखते block on block on block friction force. जब दो वस्तु या कोई भी वस्तु होता है आपस में जब कांटेक्ट में आता है तो उसके बीच अगर मोशन होता है तो वहाँ पे एक फोर्स जनरेट होता है जिसको हम लोग फ्रिक्शन फोर्स कहते हैं। आप ज़मीन पे चलते हैं, ज़मीन पे चलते हैं तो आप क्यों चलते हैं? क्योंकि आपके बीच और ज़मीन के बीच एक कांटेक्ट फोर्स लगता है, आपके बीच और ज़मीन के बीच एक कांटेक्ट फोर्स लगता है, उसके वजह से चलते हैं। अगर आप गर्मी के दिन में क्ले मिट्टी पे, क्ले पे यानी मिट्टी, चिकनी मिट्टी पे आप चलते हैं तो फिसल जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे फ्रिक्शन आपका जीरो हो जाता है, कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। आप कैरम बोर्ड पे जब चलते होंगे तो गोटी चलते होंगे तो वहाँ पे पाउडर छिड़कते हैं, क्यों? स्मूथनेस के लिए, ताकि फ्रिक्शन कम हो और बहुत तेज़ी से भागे, ठीक है। तो फ्रिक्शन क्या है? अपोजिट फोर्स है, ये अपोजिट होता है। जैसे मान लीजिए आप इधर की ओर जा रहे हैं ना, तो ज़मीन आपको रोकना चाहता है इधर की ओर, ठीक है, इधर की ओर फोर्स लगाता है। आप आगे की ओर जाते हैं तो यही अपोजिट फोर्स को हम लोग फ्रिक्शन फोर्स कहते हैं। तो अगर इसको आपको डिटेल में पढ़ना है ना तो आप मॉड्यूल नंबर टू अभी बता रहे हैं, फिर से बता रहे हैं, वहाँ जाके इसके बारे में डिटेल से थ्योरी के साथ दिया गया है। तो अगर आपको लिखना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं इसको, तो बता देते हैं, जाइएगा प्लेलिस्ट में, 3rd SEM engineering mechanics लिखा होगा, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स लिखा होगा, उसमें आपको कौन कौन वाला मॉड्यूल पढ़ना है, मॉड्यूल नंबर टू पढ़ना है, मॉड्यूल नंबर टू। उसमें उनको मतलब बेसिक नहीं पढ़ना था, एडवांस लेवल पढ़ना था। तो जो मॉड्यूल टू में लेक्चर नंबर वन होगा, लेक्चर नंबर टू होगा और लेक्चर नंबर शायद थ्री होगा, ठीक है। ये आपको क्या बताया गया है, टू वन टू पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये बेसिक बताया बताया गया वहाँ पे, पहले उनको बेसिक बताएं उसके बाद एडवांस लेवल में ले गए। तो आप वो लेक्चर नंबर वन टू जहाँ तक खत्म हो जाएगा ना थ्योरी, वहाँ तक न्यूमेरिकल आएगा तो छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आपको पढ़ना है। तो अगर आपको फ्रिक्शन के बारे में डीपली नॉलेज लेना है तो वहाँ पे आप जाके एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखते हैं, मान लीजिए अब कुछ यहाँ एग्जाम्पल दे देते हैं, जो जिनको लगता है सिर्फ नहीं काम भर पढ़ना है उनके लिए यहाँ हम बता देते हैं कि देखिए जैसे कि मान लीजिए कि एक बक्सा है, ठीक है, ये दो सौ के जी का है, कितना का है, दो सौ के जी का। आपका वजन अस्सी के जी है, आपका वजन कितना है, अस्सी के जी। आप इसको धक्का देते हैं, इसको धक्का देते हैं, ये हिलेगा दो सौ के जी का बक्सा नहीं हिलेगा ना। तो आप अस्सी के जी दे रहे हैं ना, तो ये आपको फोर्स कितना रोक रहा है, ये भी रोक रहा है अस्सी के जी से। जितना आप ठेल रहे हैं उतना ही ना वो धक्का देगा आपको। न्यूटन, न्यूटन का थर्ड लॉ पढ़े हैं ना, तो ये जितना आप इस पे वजन दीजिएगा ना तो दो सौ के जी, तो ये अस्सी के जी आपको देगा वजन, ठीक है। वो भी आप पे कितना फोर्स लगाएगा, अस्सी के जी, और ये मोशन नहीं करेगा, मूव नहीं करेगा। तो यहाँ कॉन्टेक्ट फोर्स का, सॉरी फ्रिक्शन फोर्स हुआ, वो कितना रह जाएगा, जितना आप अप्लाइड किए हैं अप्लाइड फोर्स के बराबर हो जाएगा, अस्सी के जी ही हो जाएगा। लेकिन दूसरा सुनिएगा, तो इसको हम लोग स्टैटिक फ्रिक्शन कहते हैं, रुका हुआ रह गया तो स्टैटिक फ्रिक्शन। काइनेटिक फ्रिक्शन क्या होता है, मान लीजिए ये बीस के जी का बक्सा है, आप हैं अस्सी के जी का, आप हैं अस्सी के जी के, तो इसको बीस के जी दीजिएगा तो ये क्या करेगा, आगे मूव करना स्टार्ट कर जाएगा। और इसके जो अपोजिट में फ्रिक्शन जो फोर्स लगेगा वही आपका क्या होगा, फ्रिक्शन फोर्स होगा। तो यही आपका फ्रिक्शन फोर्स का कॉन्सेप्ट था। और इसमें फ्रिक्शन फोर्स का फार्मूला क्या होता है, म्यू इंटू एन, जहाँ एन क्या है आपका नॉर्मल फोर्स है। नॉर्मल फोर्स कौन सा होता है, नॉर्मल फोर्स ऐसे मान लीजिए ये ब्लॉक है तो इस पे नीचे जो कांटेक्ट पे रखा होता है, ये ऊपर वेट लग रहा है तो नीचे से एक नॉर्मल फोर्स लगता है। और म्यू क्या है, इसका कोफिशिएंट है, ठीक है। और अगर फ्रिक्शन के बोला, फ्रिक्शन क्या होता है, ऑलवेज अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, तो वहाँ जाके देखिएगा तो आपको बेटर समझ में आ जाएगा, ठीक है। वहाँ न्यूमेरिकल भी करवाया गया है। तो म्यू एस क्या है, coefficient of static friction, mu के क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन, ठीक है। ये तीन न्यूटन का है, ये सौ के जी का है, तो तीन न्यूटन का फोर्स इस पे लगाएंगे तो ये भी कितना देगा, तीन न्यूटन ही देगा, मतलब अप्लाइड फोर्स के बराबर रह जाएगा। ये हिलेगा तीन के जी, तीन न्यूटन से फोर्स आप दे, देंगे इस पे अप्लाइड करेंगे, ये सौ न्यूटन का है तो इस पे फोर्स दीजिएगा तो, अ, सौ के जी को बक्सा को अगर कोई तीन किलो वाला बच्चा उठेले ठेलाएगा, नहीं ठेलाएगा, यानी ये तीन न्यूटन देगा तो सौ वाला भी इस पे तीन ही न्यूटन देगा, ज़्यादा नहीं देगा। न्यूटन थर्ड लॉ पढ़े हैं ना, तो इसका फ्रिक्शन फोर्स तीन न्यूटन ही रह गया, ठीक है। ये बारह न्यूटन है, ये चार के जी का है, तो यहाँ पे देखिए ये क्या वेट इसका नीचे लगेगा चार के जी, फ्रिक्शन फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में, तो एफ इजिकल टू क्या बताया, म्यू इंटू एन, म्यू का वैल्यू दिया हुआ है जीरो पॉइंट टू, एन का वैल्यू कितना होगा, नी-, नीचे चार के जी है तो ऊपर भी नॉर्मल कितना लगाएगा, चार ही लगाएगा, इंटू ग्राम में है ना फोर जी, ग्राम नीचे एक ग्रेविटी फोर्स लगता है तो जी का मान कितना हो गया नाइन पॉइंट एट वन, यानी इसका वैल्यू गुना कर लीजिएगा zero point four into nine point eight one, ठीक है। तो आज का सेशन खत्म करते हैं बाबू, यहीं तक आपका था, ठीक है। एक छोटा सा और न्यूमेरिकल होगा, एक सेकेंड, हाँ ये बारह के जी का है, ठीक है, बारह न्यूटन का है, यहाँ दस के जी का है, तो इस पे एक नीचे फोर्स लगेगा, वेट लगेगा, वो कितना होगा टेन जी। जी का मतलब यहाँ ग्राम नहीं समझिएगा, जी का मतलब एक ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, वेट, वेट मास इंटू असल, एम जी, ठीक है। वेट क्या होता है एम जी, तो यहाँ पे एम जी है, दस इंटू जी है, तो जितना नॉर्मल ये वेट लगा रहा है नीचे तो नॉर्मल रिएक्शन लगेगा ऊपर, जितना लगाएंगे उतना वो भी रिएक्शन देगा ना थर्ड लॉ से, तो ऊपर भी कितना हो गया दस ग्राम, दस ग्राम बोल दिए, दस जी, ठीक है, तो दस जी। तो अब यहाँ पे फोर्स लगाइए, एफ ई इक्वल टू क्या होगा म्यू इंटू एन, म्यू का वैल्यू कितना जीरो पॉइंट टू, एन का वैल्यू कितना टेन जी, जी का मतलब नाइन पॉइंट एट वन या दस ले लीजिए डायरेक्ट, ठीक है। अब इसका वैल्यू बताइए, गुना कर दीजिए वही आंसर होगा। तो एक क्वेश्चन था, होमवर्क था, लेकिन हम बता दिए, ठीक है। तो इस तरह से ए, आपका क्या होता है मॉड्यूल वन कंप्लीटली सोल्व हो गया, ठीक है। आप इसको रिवाइज करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम बनाएंगे, आपको नहीं बनाना है, ठीक है। हम आपको बना के क्लास लेंगे, उसके बाद आपको बनाना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है। पढ़ने का तरीका है क्या आपका कि अभी सिलेबस खत्म कीजिए आप, ठीक है, सभी सब्जेक्ट का। हम आपको सब सब्जेक्ट करवाएंगे, ऐसा नहीं कि मैथ को छोड़े हुए हैं, मैथ तो बस कुछ ही दिन में अपलोड हो जाएगा तुरंत, ठीक है। बस आप क्या करें, जो हो रहा है सब्जेक्ट उस पर ध्यान दें, ज़्यादा नहीं है बाबू, बस ज़्यादा इसलिए लग रहा है ना, अगर सिर्फ आपका अपलोड करना होता ना तो हम दस दिन में आपका सिलेबस ख़त्म कर देते, लेकिन क्या है सभी को लेके चलना है, सभी सेमेस्टर वाले को वीडियो अपलोड करना है, ठीक है। और इतना है कि एग्जाम से पहले कर देंगे, ठीक है। तो हम जितना अपलोड करें उतना ही आप पढ़ते जाइए ना, आप टेंशन नहीं लेना है आगे का, ठीक है। ठीक है, थैंक यू सो मच यहाँ तक बने रहने के लिए, साथ देने के लिए।